Students, I hope you all are doing good. So जैसे कि हमने ये चैप्टर स्टार्ट कर दिया था life in the tropical and sub tropical region, जिसमें कल मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया था कि tropical and sub tropical region क्या है, प्लस वो कहाँ पर बेसिकली उसकी लोकेशन पड़ती है। मैंने आप लोगों को यूजिंग अ ग्लोब पूरा एक्सप्लेन भी किया था। फाइन। अमेजॉन बेसिन हमने स्टार्ट कर दिया था, उसकी लोकेशन, फिजिकल फीचर्स, क्लाइमेट, वहाँ पे प्लांट्स कैसे हैं, उसमें हमने थ्री टायर्स के बारे में पढ़ा था। थ्री टायर मतलब बेसिकली प्लांट्स जो होते हैं, ट्रीज जो होते हैं, वो कितने uh, उनके बेसिकली uh, उनकी हाइट के ऊपर डिपेंड करते हैं। So there are three tiers of plants. We had a discussion about the animal life, the life of a people at Amazon basin. Fine. So quick revision one and actually यहाँ पर लिखा है, but as you finish the chapter then I will give you quick revision one, two and uh, the exercises given at the back of a chapter. Fine. So now today we will going to discuss about the Ganga Brahmaputra basin. So Ganga Brahmaputra basin basically ये देखेंगे हम अपने मैप में तो हमें दिख रहा है ये जो ग्रीन वाला पूरा पार्ट देख रहे हैं ना बेटा, सो ये क्या है, गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा बेसिन। हमारे इंडिया के मैप में बहुत क्लियरली आप अपने बुक में देखेंगे पेज नंबर 252 पर, तो आपको बहुत क्लियर दिख जाएगा। इसमें शायद आपको इतना क्लियर नहीं दिख रहा है। ये आपकी जो ग्रीन ये पार्ट दिख रहे हैं, this is Ganga river, it's mentioned here. यहाँ पे आप देखेंगे तो this is the Brahmaputra basin. Book में देखेंगे बहुत क्लियरली आपको सामने से देखने को मिल जाएगा। सो बेसिकली ये जो ग्रीन वाला कलर करके जो दिया है ये आपका गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन है। Fine. So India is known for the largest, flattest and the most fertile plain like Ganga Brahmaputra basin in the world. So this is something a proud uh, thing for us कि हमारा जो देश है वो फेमस है, वो लार्जेस्ट uh, uh, है, जिसके पास क्या है सबसे ज़्यादा फर्टाइल प्लेन्स है, जैसे कि गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन। हमें ये बात पता है कि जिस जगह से रिवर निकल रही है उसके आसपास की जो लैंड होती है that is very very fertile. Fine. So this basin is located south of the Himalayas. ये हम देख रहे हैं ऊपर कहीं हिमालयाज, इधर आप उसके साउथ में ये बेसिन हमारा होता है। मैं अभी आप लोगों को मैप की फ़ोटो भेजूंगी जिसमें प्रॉपर आपको दिख रहा होगा हिमालयाज के साउथ में ही हमारा क्या है, गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन है। The extent of its area is from Satluj river in the west to the Brahmaputra river in the east, covering 2000 kilometers. It spread over a large part of Uttarakhand, Haryana, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal and Assam. The river Ganga originates from कहाँ से हमें पता है कहाँ से? गंगोत्री से बहती है, हिमालयाज में से होते हुए गंगोत्री से बहती है हमारी क्या? Ganga. It is later joined in many tributaries. अब इसकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज फिर आगे हो जाती हैं, जैसे कि घाघरा, सन, चंबल। बेटा ये सेम चीज़ ना आप क्लास सिक्स में भी पढ़ चुके पढ़ चुके हैं। So the Brahmaputra river originates from Mansarovar lake. अब ब्रह्मपुत्रा कहाँ से? मानसरोवर लेक तिब्बत से बहती हुई शुरू होती है और नॉर्थ ऑफ हिमालयाज की तरफ जाती है। ये बेटा मैंने अभी आपको एक मैप भेज दूंगी जिसमें ये आप थोड़ा सा आइडिया आपको लग जाएगा कि किधर से ब्रह्मपुत्रा निकल रही है, किधर से गंगा निकल रही है, ठीक है। तो आप उस मैप को सामने रख के फिर इसको रीड करेंगे तो आपको क्लियर पिक्चर समझ आ पाएगी। Fine. So till it enters India through Arunachal Pradesh. अब कहाँ से देखो, मानसरोवर से निकलता है, निकलती है ब्रह्मपुत्रा तिब्बत से, वहां से कहाँ निकल रही है? नॉर्थ ऑफ हिमालय से होती हुई अरुणाचल प्रदेश की तरफ से इंडिया में एंटर कर रही है और फिर कहाँ जा रही है? आसाम एंड बांग्लादेश की तरफ, where it is joined by, और फिर बाद में किससे ज्वाइन हो जाती है? वो आपकी रिवर गंगा से ज्वाइन हो जाती है। A large part of channels and distributaries as its mouth from a huge triangular shape, ठीक है, एक बड़ा सा ट्रायंगल बन जाता है। Depositional features called Ganga Brahmaputra delta and the और the Sundarban delta, ठीक है, इसको क्या बोला जाता है फिर वो जो ट्रायंगल बन जाता है, that is Ganga Brahmaputra delta या फिर Sundarban delta. Next we'll talk about the physical features of Ganga Brahmaputra basin. The plain of the Ganga and the Brahmaputra, the mountains and the fall hills of the Himalayas and the Sundarban deltas are main features of this basin. It has varied topology graph due to Ganga Brahmaputra rivers. These rivers have made natural embankment, flow, flood plains, meadows and oxbow lakes that dot the plain. This basin also provides some most suitable land for human settlement as the soil is very fertile here. The delta formed by these rivers, that is the Sundarban Delta, is the largest and the fastest growing delta in the world. ठीक है, सो ये जो सुंदरबन डेल्टा है ये सबसे बड़ा और सबसे जल्दी ग्रो होने वाला है। क्यों? क्योंकि इसके पास क्या है, मिट्टी बहुत ज़्यादा उपजाऊ है। ठीक है, so million of tons of silt brought by these two rivers get deposited to form great northern plains of India. So जो सिल्ट, जो कीचड़, जो आ, मिट्टी यहाँ से बहकर आती है इन दोनों रिवर्स से, उससे क्या हुआ, नॉर्दर्न प्लेन्स ऑफ इंडिया जो है डेवलप होता है। Next will talk about the climate. Climate कैसे है यहाँ पे? Tropical मानसून क्लाइमेट है, मतलब समर्स कैसी है, हॉट ड्राई है, followed by extensive monsoon season. ठीक है, मतलब हॉट होती है, गर्मियाँ बहुत ज़्यादा गर्म होती हैं और ड्राई होती हैं, और उसके बाद क्या आता है आपका मानसून, एक्सटेंसिव मतलब बहुत ज़्यादा बारिश भरा सीजन रहता है, मानसून आता है। ठीक है, और जो रेनी सीजन है वो कब से? जून से सितंबर तक चलता है। और the amount of rainfall decreases from east to west. East से वेस्ट की तरफ जब जाते हैं गंगा ब्रह्मपुत्रा में तो क्या होता है, रिवर जो है धीरे धीरे रे, सॉरी रेन जो है कम होती चली जाती है। ईस्ट में मतलब ये कह रहे हैं कि ईस्ट में ज़्यादा है और फिर वेस्ट की तरफ आप चलते चले जाएंगे तो वो क्या हो जाएगी, कम होती चली जाएगी। तो coastal plain, the mountain experience pleasant climate. और जो यहाँ पर कोस्टल प्लेन्स है और माउंटेन्स है वहाँ पे बड़ा ही सुहाना सा मौसम रहता है। सुहाना सा, ना तो गर्मी है ना ठंड है, धीमी धीमी सी ठ-, हवा, हवा ठंडी चलती है। ठीक है, next will talk about the plant life. The, uh, plant life, the forest found in this region are tropical deciduous forest. कैसे फॉरेस्ट होते हैं यहाँ पर? Tropical डिसीडियस फॉरेस्ट होते हैं। मतलब valuable timber is obtain, timber, uh, मिल जाती है आपसे, साल, टीक, पीपल, बैम्बू। ठीक है, सो इस तरीके की वुड भी हमें यहाँ से मिल जाती है। Mangrove forest are found all over the Sundarban region. Coniferous forest with trees like pine, deodar and fir are found in the state of Sikkim, Arunachal Pradesh and Uttarakhand. बेटे हमने यहाँ पे देखा ना, ऊपर हमने पढ़ा था कि ईस्ट से सुंदर, अ, गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन में जब आप ईस्ट से वेस्ट की तरफ चले जाते हैं तो बारिश भी कम होती चली जाती है। सो उसी के अकॉर्डिंगली यहाँ पे फॉरेस्ट भी डेवलप होता है। ठीक है, सो आप, अ, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम की तरफ जाएंगे तो वहाँ पर पाइन, डिओडर, फिर इस तरीके के, अ, फॉरेस्ट मतलब, अ, मिल जाते हैं ट्रीज आपको। बेसिकली उस तरफ कैनिफरस होता है फॉरेस्ट। ठीक है, so due to increase in population of this forest have been clear. तो बहुत सारे यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, धीरे धीरे लोग, इंसान बढ़ता जा रहा है, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, तो रहने के लिए जगह चाहिए, तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, फॉरेस्ट को क्लियर करते जा रहे हैं। Recently by effort of an NGO and a people most of the land is now under afforestation scheme. मतलब बहुत से एफर्ट्स लोगों ने वहाँ के और वहाँ के एनजीओ ने दिए, जिससे जो है यहाँ का जो, अ, अब ये हो गया है कि अब आप ज़्यादा प्लांट्स को, ट्रीज़ को काट नहीं सकते। Now will talk about the animal life. यहाँ पे हम पढ़ेंगे एनिमल कौन-कौन से यहाँ पे मिल जाते हैं। एलिफेंट, टाइगर्स, डियर, मंकीज यहाँ पर मिलते हैं। वन हॉर्न राइनोसोरस, ये देख रहे हैं वन हॉर्न, इसका सिर्फ यहाँ पे ये देखो एक हॉर्न है, वन हॉर्न राइनोसोरस भी हमें गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन में मिल जाता है। बंगाल टाइगर, क्रोकोडाइल, एलिगेटर्स भी हमें यहाँ पर मिलते हैं। तो जो एक्वेटिक लाइफ है, अ, in fresh water lakes and the Bay of Bengal में हमें एक्वेटिक लाइफ भी मिलती है। एक्वेटिक मतलब जो हमारी फिशेस है ना, मरीन ये, अ, फिशेस हैं, डॉल्फिन्स हैं, ये सब जो, अ, जो बेसिकली पानी में रह रहे हैं। ठीक है, फिशेस कौन कौन सी, रोहू, कटका, हिल्सा, इस तरीके की फिशेस भी मिलती है। डॉल्फिन, सुशु डॉल्फिन होती है जो कि ब्लाइंड डॉल्फिन होती है। ठीक है, सो सुशु डॉल्फिन भी हमें यहीं पर मिलती है। Presence of blind dolphin is an indication of a good health of a river. ठीक है, तो ये हम कह सकते हैं कि सुशु डॉल्फिन जो है वहीं पर मिलती है जहाँ पर जिस रिवर की हेल्थ मतलब रिवर वाटर जो है अच्छा होता है। क्लियर है?
But the untreated industrial and urban waste with a high amount of chemicals are killing these species. But क्या है, ट्रीट, uh, जो गंदा पानी इंडस्ट्री से निकल रहा है, uh, जो, जो लोग रहते हैं वहाँ से जो वेस्ट निकलता है, वो सब केमिकल भरा स-, जो सब, अ, स्टफ है उसको कहाँ डाल दिया जाता है, इस रिवर में डाल दिया जाता है, जिससे ये सुशु डॉल्फिन धीरे-धीरे ख़त्म होती जा रही है। देखो one horn rhinoceros second elephant इसको कहते हैं, क्यों कहते हैं कि क्योंकि इसका जो वेट है वो 2 से 2.5 मीटर टन्स के बराबर होता है। फाइन। सो अब आप लोगों का काम है कि एक आइडियल वेट क्या है एक एलिफेंट का, आप मुझे फाइंड आउट करके अभी मैसेज करेंगे। क्लियर है? Next will talk about the life of a people. Now will talk about how the human is surviving here at Ganga Brahmaputra basin. The region is thickly populated owing of favourable climatic condition. देखो एक चीज़ हमने पढ़ी थी कि एक अच्छा क्लाइमेट नहीं होता है एट अमेजॉन बेसिन, वहाँ पर ह्यूमन लाइफ बड़ी डिफिकल्ट हो जाती है, लेकिन यहाँ पर क्या है, human life is not that difficult. ठीक है, तो यहाँ पर जो है थिकली पॉपुलेटेड है, यहाँ का जो क्लाइमेट है वो, अ, प्रॉपर, अ, ह्यूमन को हेल्प करता है, एक लिविंग कंडीशन बेसिकली हम कह सकते हैं प्रोवाइड कराता है। फर्टाइल लैंड है, फ्लैट लो लैंड्स है, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर है, तो ये जो लैंड है यहाँ की वो बहुत अच्छी है, फर्टाइल है, तो यहाँ पर लाइफ भी थोड़ी पॉसिबल है। यहाँ का जो क्लाइमेट है वो सारे साल सेम नहीं रहता है, it keeps on changing, है ना। सो इसके लिए लाइफ जो है यहाँ पे थोड़ी सी इजी है। एग्रीकल्चर अच्छा है यहाँ पे, मेन क्रॉप्स क्या क्या है, राइस, वीट, मेज, फाइन। सो ये सब तरीके के यहाँ पर, अ, क्रॉप्स जो है उगती हैं। टेरेस फार्मिंग भी यहाँ पे होती है। टेरेस फार्मिंग क्या होती है, ये देख, देख रहे हो। So terrace farming is carried out in hills of Assam and West Bengal. Most tea is grown here. देखो, देख रहे हो, क्यारियाँ बनी है बेसिकली एक तरीके से, तो उन क्यारियों पे जो फार्मिंग हो रही है, और टी भी यहाँ पे उग रही है, बहुत ज़्यादा उगती है, है ना, आसाम में, पता है ना हमें। Silk worms, silk worms, silk भी यहाँ पर, सिल्क वॉर्म्स को भी रेयर किया जाता है, कहाँ पर, बिहार, वेस्ट बंगाल और आसाम में। और कुछ रॉ मटेरियल जैसे कि cotton, oil seed, jute, sugar cane जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री को है वो भी यहाँ से उगाया जाता है। मोस्ट ऑफ द पीपल यहाँ पे कहाँ रहते हैं, ज़्यादातर लोग कहाँ रहते हैं, गाँव में रहते हैं। एग्रीकल्चर के अलावा small scale and cottage industries भी यहाँ पर, अ, का काम लोग किया करते हैं। छोटे-छोटे इंडस्ट्री, छोटे-छोटे काम कर लिया, जैसे कि चाय पत्ती का बागान है तो उसने अपनी, अ, एक छोटा सा उसको रिफाइन करने के लिए खोल लिया है, है ना।
या आप उस चाय पत्ती को बिनने के लिए कुछ तो वीवर्स आप कह लीजिए, not weavers, हाँ सॉरी वीवर्स, क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं कॉटन भी यहाँ पर है तो वीविंग का काम भी यहाँ पे छोटे-छोटे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज पे होता है। फाइन। सो then क्या we have increase in, with the increase of income lifestyle of a people in rural area is improving. Fine. Cities like Kanpur, Allahabad, Patna, Kolkata, Guwahati are example where people have migrated from rural areas and now settled in these cities. Now we'll talk about the transportation and tourism. Transportation बड़ा वेल डेवलप्ड है गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन से। All the four ways of transportation, चारों वेज ऑफ ट्रांसपोर्टेशन यहाँ पर अवेलेबल है। रोड हमारी अच्छे से अवेलेबल है, यहाँ पर प्लेन अवेलेबल है, वाटर के थ्रू ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है। क्यों? क्योंकि आप ईस्ट की तरफ से चलते चले जाइए साउथ की तरफ, सॉरी ईस्ट से वेस्ट की तरफ चलते चले जाएंगे, अ, अपने मैप में हम देखेंगे, ये देखो है ना, तो ईस्ट से यहाँ से चलते चले जाएंगे तो धीरे धीरे हम यहाँ पहुँच जाएंगे वेस्ट की तरफ। तो देख रहे हैं बिल्कुल प्लेन्स है, तो लाइफ जो है थोड़ी इजी हो जाती है comparative to east. Fine. So, so tourism भी यहाँ पे अच्छा होता है, लोग भी घूमने के लिए आते हैं। आसाम वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी हैं, जैसे कि मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आसाम और अरुणाचल प्रदेश में है, है ना। ताजमहल है, we have a Taj Mahal on the bank of river Yamuna in Agra. Allahabad situated at the confluence of river Ganga. Fine. So confluence का मीनिंग क्या होता है? कॉन्फ्लुएंस का मीनिंग है the junction of two rivers, दो रिवर्स को ज्वाइन कर रहा है, Ganga and Yamuna. And the Buddhist stupas, stupas भी हैं यूपी में। बिहार भी फेवरेट टूरिज्म डेस्टिनेशन है लोगों के लिए। Next we'll talk about the Namami Gange project. What is the Namami Gange project? Big cities like Allahabad, Kanpur, Varanasi, Lucknow, Patna and Kolkata, all with a population of more than 10 lakh, are located along the river Ganga. पता है ना? So the waste water, अब इन टाउन, टाउन का वेस्ट वाटर, इंडस्ट्रीज का वेस्ट वाटर भी गंगा में छोड़ दिया जाता है, जिससे हमने अभी भी पढ़ा था कि सुशु जो डॉल्फिन होती है, ब्लाइंड डॉल्फिन होती है, वो भी धीरे-धीरे ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि उसको रहने के लिए एक अच्छा टेम्परेचर, एक अच्छा उसको चाहिए, क्या कहते हैं, क्लाइमेट चाहिए।
Okay, so next क्या है हमारा? Government is putting major efforts to clean. अब गवर्नमेंट भी बहुत से, अब जो ये नमो, नमो, अ, नमामि गंगे प्रोजेक्ट है, ये बेसिकली इसीलिए चलाया गया है कि हम अपनी रिवर गंगा को साफ कर सके, उसको पोल्यूटेड होने से बचा सके। फाइन, सो गवर्नमेंट ने, अ, मेजर एफर्ट्स दिए all big rivers of India को क्लीन करने के, उसमें उसी डायरेक्शन में उन्होंने नमामि गंगे प्रोजेक्ट चलाया है, जिसमें इस वेस्ट जो भी आता है उसको क्या करा जाएगा, फिल्टर करा जाता है। तो लो, और लोगों को एजुकेट किया जाता है कि आप प्लीज़ रिवर को पोल्यूट ना करें। हम देखते हैं ना कि जो भी पूजा सामग्री वो जो सब बच जाता है उसको हम कि नहीं इसको कहाँ फेंके, इसको गंगा में फेंक दें, तो उससे बच्चे क्या होता है, हमारे रिवर जो है पोल्यूट होती है। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हम ये कर सकते हैं कि हम पिट्स खोदें, गड्ढे खोदें और उसके अंदर उस सामान को डाल दें, है ना। So the efforts have already started showing results as Gange at Varanasi and Allahabad is much cleaner than before. So इसी प्रोजेक्ट की वजह से हम देख रहे हैं, इसी एफर्ट की वजह से हम देख रहे हैं कि रिवर गंगा वाराणसी में और जो इलाहाबाद की तरफ लगती है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो गई है। ठीक है बेटा, सो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर होता है ख़त्म। कल हम इस चैप्टर की एक्सरसाइजेस कर लेंगे। कोई भी डाउट, छोटा सा भी डाउट आप लोगों को इस चैप्टर में लगता है, आप लोग मुझे बहुत आराम से पूछ लीजिए।